लंदन ओलंपिक में आज से शुरू होगी असली लडाई भारत के 81 खिलाडी अगले 17 दिन तक मैडल के लिए दम लगाएंगे ओलंपिक के पहले दिन भारत के करीब एक दरजन खिलाडी अपने पहले राउंड के मुगाबले में चुनाथी पेश करेंगे वहीं पुरुष तीरंदाजी टीम मैडल के लिए मैडान पर उतरेगी लंदन ओलंपिक में भारत बैडमिंटन से अपने अभियान की शुरूआत करेगा भारत की जुआला गुट्ता और वी डीजू की जोडी कोट पर उतरेगी जुआला और डीजू का मुकाबला भारत के समय अनुसार दोपहर एक बजे से होगा जुआला और डीजू की टककर इंडोनेशिया की टी एहमद और एल नकसीर की जोडी से होगी वहीं सिंगल्स में दोपहर दो बजे से पी कश्यप चुनाथी पेश करेंगी इसके अलावा रात के करीब आठ बजे जुआला और अश्वीनी पौनपपा की जोडी जापान की जोडी से भिढ़ेगी शुकरवार को भारतिय पूरुष तीर अनुसार ने अलम्पिक में आगास कर लिया भारत के जयन तालुपदार, तरुनदीप राय और राहूल बनर जी की टीम बार्वे नमबर पर रही हाला कि इसके बावजूद ये खिलाडी मेडल की रेस में बने हुए हैं एलिमिनेशन राउंड में आज भारतिय समय अनुसार दोपहर डेड़ बजे से तीर अंदाज मैदान पर उतरेंगे भारत की टककर जापान की टीम से होगी जापान की टीम रैंकिंग राउंड में पांच में नमबर पर रही पुरुशों की तीर अंदाजी के सेमी फाइनल और फाइनल भी आज ही होंगे यानि मैडल से भारतिय तीर अंदाजी टीम चार कदम दूर है बीजिंग अलंपिक में भारत के लिए ब्राउंज मैडल जीतने वाले विजेंदर सिंग और युवा शिवा थापा आज लंदन ऑलंपिक में आगास करेंगे राउंड आफ 32 में दोनों खिलाडी आज शाम रिंग में उतरेंगे 56 किलो वर्ग में शिवा थापा की फाइट भारतिय समय अनुसार शाम 6 बजे से होगी वहीं 55 किलो वर्ग में विजेंदर शाम 7 बजे रिंग में उतरेंगे अगर विजेंदर और शिवा थीन फाइट जीत गए तो वो सेमी फाइनल में पहुँच जाएंगे कम से कम ब्रॉंज मैडल पक्का हो जाएगा हाला कि आज विजेंदर और शिवा की सिर्फ एक ही फाइट होगी भारत की दो जोडियां आज टैनिस कोट पर उलंपिक की शुरुआत करेंगी सानिया मिर्जा और रुश्मी चक्रवर्ती की जोड़ी पहले राउंड का मैच खेलेगी टैनिस के मैच भारत के समय अनुसार रात दस बज़े से शुरू होंगे भूपती और बुपन्ना की जोड़ी भी आज ही कोट पर उतरेगी भारत की सोनिया चानू आज वेट लिफ्टिंग के 48 किलोग्राम वर्ग में मैडल के लिए दमखम लगाएंगी सोनिया चानू का इवेंट रात आठ वज़े से शुरू होगा ओलम्पिक में पहले दिन भारत के खेलारी 6 खेलों में चुनाती पेश करेंगे हलाकि मैडल दो ही इवेंट में आ सकते हैं बाकी खेलों में मैडल के लिए आपको इंतजार करना होगा क्योंकि पहले दिन कुछ खेलों का सिर्फ पहला राउन ही होगा